आपका बहुत स्वागत है उम्मीद आज से कामना करता हूं आप सबी ठीक होंगे बहतर होंगे रेल कोसल विकास योजना 2024 का नोटिफिकेशन विग्यापन जारी कर दिया गया विगपती जी से आप कहते हो जारी कर दिया गया है ना कोई पेपर ना कोई इंट्रू आंग्रेजों के जमाने वाड़ा यो सिस्टम है हाप भी डाक विभाग में जो लाग हो है जो रेल कोसल विभाग योजना एक जल जीवन मिशन में लाग हुए जल जीवन मिशन के तरह गाउं गाउं जो जलकी टैंकी पर जो नोक्री लगत पर चैनल सब्सक्राइब यूट्यूब चैनल पर भारत के अंदर मोधी सरकार की चुट्ट बड़ा आदेश ने नियम योजनाओं में बदला हो या कुछ भी ऐसा भारत के अंदर मोधी सरकार का जिसका लिए ना दनाफ से है शटीक विश्रसने दिनाए का काम करता हूं मेर इस योजना का फोरम कब बढ़ा गया? इस मोधी चैनल सबस्क्राइब करता है यह एक नंबर ह ही होशला हिम्मत ता काम हमको करता है और जो दुगा ओले और अरिगना कहीं कर लेना कहीं कर लेना बाई एक वर्ट तक कोई गलत सावित नहीं करेगा सभी भारत वासियों के लिए जो है साथ यह सीधा बट डिस्क्रिप्शन वाट्सप् गुरूप का लिंक बन दे दिया आप मेरे साथ इस वाट्सप् गुरूप जूरु सकते हैं इस वट्प्व के अंदर भारत के अंदर मोधिश तरकारी की छोट बड़ी जो योजनाव की अपडेट सीधा इसका अंदर प्रवाड करता है इसका लिंक की अंदर बोड फार्वी करते हैं डिश्रम्प समदे लिया वैड कोसल विकास इलग को सब करते हैं महीना साथ सरकार का रेलवे जो मंत्रा काा कम करता है इलिजिबल्टी यानि योग्यता योग्यता इसके अंदर गुरूजी इसके अंदर जोगे ऑनलाइन आउदर फोर्म भी भरके दिखाऊंगा मैं पहले जानकारी देता हूं फिर भाईयों को इसी वीडियो में अलाइन आउदर फोर्म भरके दिखाऊंगा आध दस वी पास 18- से 35 साल उमर दस वी पास 18-35 साल उमर दस वी पास मेरों कोई ऐसा ओने देर खाऊंगा इतना पर्सेंट होना चाहिए इतना होना चाहिए नहीं पास अल जेंडर विकास यह दो जिस बी वेबसाइट के पीछे आ जाता है और सरकारी वेबसाइट होता है दोटन का मतलब इंड बाहिए पीछहत्र प्रुंत अपत्र जरूरिया है थीन सब्ता का परीक्षा लेते हैं और ये प्रेक्टिकल प्रिक्षा लेते हैं पच्पल प You सबको फिर चब आपका ट्रेनिंग हो जाएगा उसके बाद सात्यों उसके बाद भाई इसमें होगा क्या आपको जो है रेल भीवाग्ग के अंडर के आपको जो है नोकरी दिन का जो काम करेंगे साथियों इसका जो है इसका मामला ही हो है बाइद दस मारच से आपके जो है ऐनलाइन आधर फॉर्म सुरू हो चुक है 23 मारच तक आपको ऑड़ाईन आधर फॉर्म भरे जाएंगे मैं भरके दिखाऊँगा चोदे दिन का समय आपका जो है ओनलाइन आउधर फॉर्म का है ठीक है साथ यो फिर 24 मारच को जो भी आगर आप फारम अपना सही तरीके से भरते हो आपका फारम ओके होता है तो 24 मारच को आपको मेल या मुबाइल नंबर पर या यह लिस्ट तो अपडेट करते हैं वेबसाइट पर आपको सोट लिस्टिर का मैसेज आ जाएगा और आप जहां भी ट्रेनिंग अलोवर इंडिया के अंदर करना चाहिए जब आप फॉर्म बढ़ेंगा मैं बढ़के दिखाऊंगा वहीं आपका 10 वी का मार्ग सीट चाहिए ठीक है आपका जो है मैं बता ही दिखाऊंगा फोटा आइडेंटिटिटी प्रूब यानि एसी आई काड होना चाहिए जैसे आधार काड में फोटो होता है मलब ऐसा होना चाहिए जिसमें फोटो हो तो पैन काड अगरा कोई भी दो एक आइडेंटिटी आपकी होनी चाहिए ठीक आधार काड कापी है और एक भई आफिडेविट बनता है दस रुपे का दस रुपे का एफिडेविट और ये मेडिकल स्रेटिविएट इन दो चीजों की आपको अभी जब आप एप्लिकेशन फोर्म भरोगे कोई जर्रत आपको अपने फोन के अंदर गुगेल ओपेन कर लेना है गुगल में आपको डालना है रेल कोसल विकास योजना वेलकम टू सील्ट डवलू ओफिसियल वेबसाइट आपको इसी पर सिंपली किलिक करेंगे रेल कोसल विकास योजना इंडियन डेलवे.ड.ड.in आपको यह किलिक कर देना है बाकी साथ यो वट्सप ग्रूप जूर जाना वहां डिस्क्रिप्शन में वहां में इसका लिंक सीधा एपलाई ओनलाइन का आपको डाल दूगा बाई जैसे ही आप इस पर किलिक करेंगे रेल कोसल विकास योजना युवा को कोसल बनाना देश को आगे ब आभी जाना रेल कोसल विकास यहां से अपना इस्टेट जो भी आपको इस्टेट शिलक्त करना है दिन आपको इस्टेट डालोगे जो भी उस इस्टेट के अंदर जो सेंटर रहेंगे वह लिश्ट दिख तो जोबी आपके वहां नज्दीक साहस्था नियुगा स्थान्या कर देना ठीक है बैई साथ यो जेसे हैं यहां जासे हमने यह सेलेक्ट कर लिया आप जिस भी राज्येग के आपने राज्येगए जो भी आपको निकरफ में वह से करोगी ठीक है साथ इस में जो है आपको आल्रेड़ी यह दियाऔपका अकोंट है तो साइन कर यह वरना from password और sign up पर आपको click कर देना है दोस्तो sign up पर जैसे ही आप click करेंगे भाई आपके जो mail है आपका mail पर mail account जो gmail account है उस पर आपका verification email ये भेज़ देंगे ठीक है वहाँ आपको login ID password सारा mail पर आपका भेज़ जाएगा यहाँ पिली check your mail box and verify check email जो है railway की तरफ से वहाँ भेज़ा जाता है आपने जो यहाँ gmail gmail email number जो अभी यहाँ provide कर रहे गया भाई उस पर फिर repeat कर देता है यहाँ आपको अपना email box चेक करना है gmail पर ठीक है वहाँ gmail जो है यह लगबग 10 से 15 सेकंड के अंदर यह डाल देता है उसके बाद आपको login करना है यहाँ अपना email number यहाँ जो आपना अभी अभी password create किया है बाकी वह mail चेक ना करो तब भी कोई दिक्कत नहीं है आपको verification mail होता है यह आपका बन गया आपको email और वह लगा कर password लगा कर login कर देना है ठीक है भई जैसे ही आप इसके अंदर login करेंगे अगेन आपका इस तरह interface कुलेगा आप apply here पर क्लिक करें अगेन वही same process है notification यह complete your profile आपको आप गया करना है उपर उपर please complete your profile to submit your application ठीक है भई उपर वाले option पर क्लिक करना है यहाँ वेक्टिगत वीवरन पिता का नाम माता का नाम mobile number आपका जो personal details है वो आपको यहाँ फिल कर देने ठीक है भई नरसरी किलास का बच्चा असानी से बर देगा आपको next पर यहाँ किलिक कर देना और यह वहीं से आ जाता है आपका automatic वहीं से उठा लेता है आगले में आपको जो है सात्यो education detail आपको फिल करना है जो भी आपकी education qualification है यानि section की जो योग्यता है आपको अपनी योग्यता फिल कर देना ठीक है सात्यो जिस भी board से है जिस भी उस से है भाई जिस से भी आपका है ठीक है उत्तर प्रदेश ब्याहर CBSC हरिगणा बोड आपका राइस्तान बोड आपका जो भी board है सात्यो वो board आपको यहां select करना है second number column में भाई mark sheet number आपको select करना है third number column में जितना percent आपका बना है वो percent आपको यहां अधर दरना है सात्यो fourth number column में जो है आपको year of pass यहां दरसा देना ठीक है जिनका result CBS सिवानों का जो result है वो CGPA में आता है ठीक है उनका भी बता रखके CGPA का इस तरह आप जो है अपना CGPA calculate करकर वो कर दीजिए ठीक है वो percentage में आपका बदल जाता है तो सात्यो यह आप तक step by step पूरा form भरके आपको हम दिखाएंगे आपको form जरूर डालना है चैनल सब्सक्राइब जरूर करना है नेक्स्ट पर आपको click कर देना आपको अपना address number address to district pin code यह फिल करकर आपको next पर click कर देना है ठीक है भाई यह जो है यहाँ आपको यह say okay पर click करने के बाद भाई अभी इसके अंदर जो है आपका यह पूरा जो है complete हो जाता है profile updated successfully you can now apply ठीक है आपको उपर apply वाड़े पर again click करना है ठीक है सात्यो यहाँ से आपको अपना advertisement number यहाँ आपने जो state था वो अपना state चूज करना है ठीक है सात्यो यह अगें चूज करना है अपको ठीक है यहाँ आपको institute name जो आपका नजदिक है यहाँ जैसे यह आप institute name डालोगे search पर click करोगे तो भाई यह पूरा address आ जाता है यह जो training center है यह है कहाँ ठीक है भाई सात्यो यहाँ जो है आप देख सकते हो यहाँ बिहार का अगर आपको डाल के दिखाए search करें तो बिहार के training center आपके आ जाते है उत्तर प्रदेश का डालो जिसका भी डालना उसका डालिए जो भी आपका राजी है भाई आप तो वह डालोगे ना जो आपका राजी है ठीक है सात्यो यहाँ आपका fitters welding यहाँ आपकी preference यह आपको प्रिफरेंस देना यहाँ प्रिफरेंस यह 6 फरवरी से और भाई आपका 22 फरवरी तक आपका training रहने वाला है यहाँ यह डैट इस द कर देना और submit पर आपको क्लिक कर देना आप भाई इसको जो है offline भी इसको form भर सकते हैं इसका online भी आप फॉर्म भर सकते हैं ठीक है यह पूरा का पूरा इसका प्रिकरिया था सात्यो यहाँ से जो है आप offline जब आप इट्व एप्लाई offline यहाँ क्लिक करोगे यहाँ आपका वो आ जाएगा वो दोनों वो फारम निकल के आपके आजाएंगे ठीक है आपको सात्यों एक नंबर दे दिया जाता है रेजिश्टेशन नंबर उससे आप अपना application इस्टेटर से application पर जब आप क्लिक करोगे यहाँ आपका यह सब्मिट क्लिक करने के बाद ऊपर कौरनर मे बदैकर मेरा माइस देखा अपना application पर क्लिक किया यहाँ आपका application enrollment अई देखने को मिल जाता है यहाँ पूरा डिटेल इसका देखने को आपको मिल जाता है विद्डोव application यहाँ से कर सकते हो और printed करना है ऊपर से application form को आप पर प्रिंट करते हो तो बहुत बहुत भारत चैनल सब्सक्राइब